दोस्तों PUBG ban in India September 2020 under section 69 A of the Information Technology Act के तहत। लेकिन अब पाकिस्तान में भी इसको बैन करने की मांग की जा रही है। क्या पूरा मामला है, बने रहे VIDEO में अंत तक, VIDEO पूरी देखना और आपको पूरे मामले का पता चल जाएगा कि पबजी को क्यों बैन किया जा रहा है पाकिस्तान के अंदर। दोस्तों पाकिस्तान के अंदर एक फैमिली को गन से शूट कर दिया गया। वो शूट करने वाला कौन था? कोई और नहीं, कोई दुश्मन नहीं, कोई मुजरिम नहीं, बल्कि उनका खुद का बेटा था जिसका नाम है जैन, जो कि 18 साल का है और ये पबजी का एडिक्शन है, पबजी की लत थी और भी ये बताया जा रहा है कि ये नशा भी बहुत करता था, उसको बगैर पबजी के रहा नहीं जा रहा था। जब उसके पेरेंट्स उसको मना करते थे कि भाई पबजी इतना मत खेल, इतना मत खेल, मतलब जब उसको रोक रोकते थे उसके पेरेंट्स, उनको कोई जवाब नहीं देता था, इतना इन्वॉल्व होता था उस पबजी के अंदर। दोस्तों जब इंडिया के अंदर बैन हुआ था तो इस तरह की बहुत सारी कहानियां आपने सुनी होंगी, इस तरह की बहुत स्टोरी आपने गम भरी आपने स्टोरी सुनी होंगी। कोई छत से गिर गया, किसी ने अपने पेरेंट्स को मार दिया, इस तरह की गम भरी स्टोरी सुनी होंगी। जब जब उसके पेरेंट्स उसको मना करते थे कि भाई आप गेम मत खेलो इतना ज्यादा, तो उसका कोई रिएक्शन नहीं होता था, वो गेम खेलता रहता था, बताया जा रहा है ऐसा। तो बात कुछ ऐसी थी, रात का समय था जब वो गेम खेल रहा था। गेम में बहुत सारी ऐसी कंट्रीज होती हैं जो आप खेलते हो, बहुत सारी ऐसी गन्स होती हैं जो आप इस्तेमाल करते हो, अलग-अलग लोगों पर जो दुश्मन होता है उसको मारते हैं बेसिकली इस गेम के अंदर। लेकिन मैं अब जैन की फैमिली की बात करूं, जैन ने भी कुछ ऐसा ही किया। जैन ने क्या किया, अपने पापा की पिस्टल लेकर के अपनी पूरी फैमिली को गन से शूट कर दिया और बताया जा रहा है कि वो शूट करने के बाद अपने नीचे वाले फ्लोर में जाकर बैठ गया। जब सुबह इस बात का पता चला कि यहाँ पर मर्डर हो चुका है, तो जब उसके बेटे से पूछताछ हुई तो उसने मना कर दिया कि मैंने कोई मर्डर नहीं किया। लेकिन तो जब पुलिस ने इस बच्चे को हिरासत में लिया, 3 दिन के रिमांड पर रखा, तो इसने पूरी कहानी बता दी अपनी। मैं अप, मैं पबजी के अंदर इतना व्यस्त हो गया था, मैं पबजी के अंदर इतना खो गया था कि मैंने मैंने सोचा कि मैं अपनी पेरेंट, मैं अपने, अपनी, अपनी फैमिली को शूट कर देता हूं और वो फिर से जिंदा हो जाएंगे। तो इसी चक्कर में आकर के मैंने अपनी फैमिली को गन से शूट कर दिया, जो कि अगले दिन जब हड़कंप हुआ तब मुझे पता चला कि वो तो अभी तक जिंदा हुए ही नहीं है। तो ये कुछ मामला था पबजी का। दोस्तों इंडिया में भी इसी वजह से इसको बैन कर दिया गया था कि जो इस तरह के केसेस थे उनसे बचा जा सके, लेकिन पाकिस्तान में इसको बैन नहीं किया था। लेकिन अब वहां पर जब इस तरह की स्थिति पैदा हुई, हालांकि पहले भी इस तरह के बहुत सारे मामले हुए हैं वहां पर, लेकिन अब आकर के जब एक पूरी फैमिली को, जब फैमिली को शूट कर दिया गया खुद के बेटे ने, तो भाई अब मामला थोड़ा गंभीर है, हो सकता है पबजी बैन कर दिया जाए पाकिस्तान में भी। लेकिन अगर मैं डब्ल्यू एच ओ की बात करूं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की बात करूं, तो पबजी को उन्होंने एक एडिक्शन बताया है, एक डिसीज बताई है, एक बीमारी बताई है, जो इसके अंदर एक बार चला जाता है बहुत मुश्किल से उसका एडिक्शन छूटता है। ये अगर ये जो मेरी VIDEO अगर किसी के पेरेंट्स देख रहे हैं तो भाई आप लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज आप अपने बच्चों का ध्यान रखो, वो अपनी जो उनकी डेली लाइफ है उसमें क्या कर रहे हैं, कहाँ जा रहे हैं, कहाँ घूम रहे हैं, किन लोगों से मिलते हैं, क्या कौन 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 उनके फ्रेंड हैं, जो फ्रेंड हैं वो कैसे हैं, मतलब वो स्टूडेंट्स ही हैं या कोई ऐसे नशेड़ी तो जिनके साथ ऐसे नशेड़ी तो नहीं है जो उनके साथ लग करके उनके बच्चों को बिगाड़ रहा है। उन पेरेंट्स से रिक्वेस्ट करूंगा अपने बच्चों का ख्याल रखें और इस तरह के केसेस जो हैं प्लीज़ इनको रोकने का काम कर सकते हैं आप, अगर जो अपने बच्चों पे थोड़े स्ट्रिक्ट हो जाएंगे। और पाकिस्तान के कुछ यूट्यूबर्स ने इस पर रिएक्ट किया है कि भाई पबजी को बैन ना किया जाए क्योंकि पबजी से बहुत गरीबों का घर चल रहा है। तो आइए सुनवा देते हैं पाकिस्तान के यूट्यूबर्स ने क्या पूरी बात कही है।
PUBG ban, technology movement Pakistan जब तक जिंदा है, वकार ज़का जब तक जिंदा है, ऐसा नहीं होने वाला कि पबजी को बैन कर दिया जाए। किसी भी ऐसी इंटरटेनमेंट को जिससे गरीब का बच्चा भी इंजॉय कर रहा हो, कोई ऐसा जरिया माश जिससे हक हलाल तरीके से गरीब का बच्चा भी पैसे कमा रहा हो, उस अपॉर्चुनिटी को कोई भी पाकिस्तान में बंद नहीं कर सकता।
अब देखना यह है कि क्या पाकिस्तान में भी पबजी को बैन कर दिया जाएगा या फिर ये स्टोरी ऐसे ही पन्ने में छपी रह जाएगी।